नेपोलियन हिल एक बहुत बड़े सक्सेसफुल ऑथर है। इन्होंने बहुत सारे बुक्स लिखे हैं जो काफ़ी सक्सेसफुल हुए हैं। उन्नीस सौ आठ में अमेरिका की इकोनॉमिक कंडीशन डाउन थी, जहां पे पैसा और नौकरी मिलना बहुत मुश्किल था। ऐसे में नेपोलियन हिल ने as a writer Bob Taylor's magazine में जॉब लिया। उनकी जॉब ये थी कि जो भी फेमस लोग हैं उनकी सक्सेस स्टोरीज़ के बारे में लिखें। इसी दौरान नेपोलियन हिल को मल्टी मिलियनियर्स एंड्रयू कार्नेगी से मिलने का मौका मिला। जब इंटरव्यू चल रहा था तभी एंड्रयू कार्नेगी ने नेपोलियन हिल को एक चैलेंज ऑफर किया और कहा कि आजकल की जो न्यू जनरेशन है बस ट्रायल एंड एरर की मदद से ही सक्सेस होना चाहती है, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम उन सक्सेसफुल लोगों से मिलकर उनके बारे में लिखो जो उन्होंने अपने लाइफ में वो प्रिंसिपल्स को फॉलो करके सक्सेसफुल हुए हैं, और इसके बदले में मैं तुम्हें सिर्फ ट्रैवलेंस के ही पैसे दे सकता हूँ। नेपोलियन हिल ये चैलेंज सुनने के बाद सिर्फ उनतीस सेकंड में ही हाँ कर दिया और बीस साल तक रिसर्च करके ये बुक लिखी, Think and grow rich. इस वीडियो में मैं आपको इसी बुक की समरी बता रहा हूँ। हम इसे सिक्स स्टेप में देखेंगे। Let's begin. Step number one, desire. Burning desire बहुत ज़्यादा मैटर करता है किसी भी गोल को अचीव करने के लिए। एडविन सी बैरन ने इस बात को बहुत साल पहले ही प्रूव कर दिया था कि हर कोई सोचकर अमीर बन सकता है। Edwin the great inventor Thomas Edison के साथ काम करना चाहते थे, लेकिन एडविन के हालात ऐसे थे कि वो ट्रेन की टिकट तक खरीदने के पैसे नहीं थे एडिसन के ऑफिस तक पहुंचने के लिए। थोड़े दिनों के बाद एडविन ने थॉमस एडिसन के लैबोरेटरी गए और बताए कि वो थॉमस एडिसन के साथ काम करना चाहते हैं। कुछ साल बाद एडिसन ने एक अपॉर्चुनिटी दी एडविन को अपने ऑफिस में काम करने की, वो भी नॉमिनल सैलरी के साथ। लेकिन एडविन को थॉमस एडिसन के साथ काम करना था, ना कि उनके लिए। पहली अपॉर्चुनिटी में ही ना बोलना पड़ा एडविन को। कई महीने निकल गए, कुछ हो नहीं रहा था, पर एडविन ने और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लिया अपने DESIRE को, ताकि वो अपने पर्पस को अचीव करने के लिए और थॉमस एडिसन की पार्टनरशिप पाने के लिए। और एडविन रेडी थे बिजनेस करने के लिए एडिसन के साथ। मिस्टर एडिसन ने एक नई डिक्टेटिंग मशीन बनाई थी और उसे वो बेचना चाहते थे, पर उनका स्टाफ वो बेचने में इंटरेस्टेड नहीं था और उसे बिना एफर्ट्स के ही बेचना चाहते थे। तभी एडविन को अपनी अपॉर्चुनिटी दिखी। वो जानते थे कि वो डिक्टेटिंग मशीन बेच सकते हैं। एडिसन ने डिसाइड किया और एक अपॉर्चुनिटी देने का एडविन को, और वो उस डिक्टेटिंग मशीन को बेच दिए। इनफैक्ट एडविन ने उस मशीन को काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुली बेचा और एडिसन ने खुश होकर पूरा कॉन्ट्रैक्ट दिया।
ये था एडविन सी बैरन्स का DESIRE, उनका personal experience. Six way turn into gold. Step number one, एक एग्जैक्ट अमाउंट डिसाइड करो। स्टेप नंबर टू, डिसाइड करो कि इसके बदले क्या कर सकते हो। दो घंटे नींद कम कर सकते हो, चार घंटे काम ज़्यादा कर सकते हो, जो भी कर सकते हो वो। स्टेप नंबर थ्री, एक डेट डिसाइड करो कि ये डेट तक ये अमाउंट चाहिए। स्टेप नंबर फोर, एक डेफिनेट प्लान बनाओ और उस पर एक्शन लेना स्टार्ट करो, चाहे तुम रेडी हो या ना हो। ऐसे कुछ पर्टिकुलर टाइम नहीं होता है, just do it. Step number five, पूरे प्लान को क्लियरली लिखो। स्टेप नंबर सिक्स, जो तुम लिखे हो वो स्टेटमेंट दिन में दो टाइम पढ़ा करो, फील करो that you are reaching to your goal. Step number two, specialized knowledge. Knowledge two type की होती है, एक है जनरल नॉलेज एंड दूसरी है Specialized knowledge. जनरल नॉलेज कितनी भी ज़्यादा हो पर उसका यूज़ कम ही होता है। Specialized knowledge का मतलब ये है कि किसी भी पर्टिकुलर फील्ड के बारे में नॉलेज होना या एक्सपीरियंस होना। अगर आपको कुछ करना हो तो किसी भी फील्ड में, एग्जाम्पल स्पोर्ट्स में, एजुकेशन में, फिल्म इंडस्ट्री में या फिर बिजनेस में, उस फील्ड की स्पेशल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। कोई बिजनेसमैन अगर बिजनेस कर रहा है तो यही सोचेगा कि क्वालिटी कैसे मेंटेन रखना है, सर्विस कैसे प्रोवाइड करना है इजी वे में कस्टमर तक, कस्टमर कैसे बढ़ाना है ज़्यादा कम बजट में मार्केटिंग करके। ओवरऑल कोई भी बिजनेसमैन अपने बिजनेस को इम्प्रूव और सक्सेसफुल करने के बारे में ही सोचेगा ताकि उसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिले। उसी Specialized knowledge को बढ़ाने के लिए आज की जनरेशन बहुत कम सैलरी में या फिर कुछ घंटे ज़्यादा काम कर रही है। आज भी बहुत लोगों को लगता है कि स्कूल की पढ़ाई ही एजुकेशन होता है। अगर ऐसा होता तो फिर the great inventor Thomas Edison अपनी लाइफ में सिर्फ तीन महीने ही स्कूल गए थे, उसके बावजूद वो इतने ज़्यादा सक्सेसफुल थे। You can get all the knowledge you need. ऐसे बहुत सारे सोर्सेस हैं जिससे हम Specialized knowledge को बढ़ा सकते हैं। इंस्टीट्यूट है जहाँ पे पर्सनल ट्रेनिंग कोर्सेज अवेलेबल है, या फिर पर्सनल एक्सपीरियंस और ऑब्जर्वेशन करके भी बढ़ा सकते हैं, या फिर ऑनलाइन से भी बढ़ा सकते हैं। ये बड़ा आसान तरीका है। Step number three, imagination. Imagination literally workshop है जहाँ पे इमेजिनेशन से सभी प्लान्स क्रिएट होते हैं और हमारा DESIRE इसे शेप, फॉर्म और एक्शन में लाता है माइंड के इमेजिनेटिव फैकल्टी के मदद से। We can create anything that we can imagine. हम वो सब कुछ क्रिएट कर सकते हैं जो हम इमेजिन करते हैं।
Two forms of imagination. Number one, synthetic imagination. Number two, creative imagination. Synthesized imagination faculty ये काम करती है जो भी ओल्ड कॉन्सेप्ट, ओल्ड आइडियाज़ और प्लान्स को न्यू कॉम्बिनेशन के साथ अरेंज करती है। ये सिर्फ एक्सपीरियंस, एजुकेशन और ऑब्जर्वेशन के साथ ही काम करती है। सिंथेसाइज्ड इमेजिनेशन फैकल्टी कुछ क्रिएट नहीं कर सकती। सिंथेसाइज्ड इमेजिनेशन इन्वेंटर्स ज़्यादा यूज़ करते हैं। Number two, creative imagination. Creative imagination faculty direct communicate करती है हमारे इन्फिनाइट इंटेलिजेंस से और इसी फैकल्टी से इंस्पिरेशन रिसीव होती है। क्रिएटिव इमेजिनेशन फैकल्टी ऑटोमेटिकली ही काम करती है जब हमारा कॉन्शियस माइंड मोटिवेटेड और एनर्जाइज्ड या फिर हमारा DESIRE बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है तब। क्रिएटिव इमेजिनेशन फैकल्टी को लीडर्स, म्यूजिशियंस, राइटर्स, आर्टिस्ट ज़्यादा डेवलप करते हैं। ये जो दोनों इमेजिनेशन फॉर्म्स है ये इक्वल वैल्यूएबल है, ये दोनों साथ में ही काम करते हैं। गाइज, आगे के तीन स्टेप्स आपको मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। Thank you for watching.